हैं सबसब आजBo najle phone जम बनाने वाले हैं चोगो बैनीला केक एड़ा इस मैं आपको बता दू ये जो स्पोंज पनीक नेका वंद उस नहीं किया है इसनिकी उस बाण कर है उस니다 जो क्लर कि नो तहका है कि लिए इस के अंदर वाइट क्रीम यूजड क्या है। इसमें कोई भी चॉक्लेट ट्रЕुफूल हम shortened जोनेग मीक्स करें उसके बाद हम देते ते लिकिन घजोको बैनियला केक है। इसलिए इसके अंदर हमने वाइट क्रीम यूज़ किया है तो चलो इसी तरीके से हम इसके का लेयर लगा लेते हैं आप जाओ तो आपने इसाब से कोई भी टेस्ट यूज़ कर सकते हो इसके का जो में मकसद है वो है इसका डिजाइन डेकोरेटिंग एन गाइस चलो हम इसके क को आइसिंग कर लेते हैं आइसिंग करने के लिए हमने लिया है बटर पेपर इसको पाइपिंग बनाके पाइपिंग के अंदर क्रीम पेक करके इसको अच्छे से कर लेंगे तो अभी हम कटिंग करके विटाउट स्टेन इसके को भी हम आइसिंग करेंगे तो जैसे कि आप हम इसस्केक क कुछ इस तरीक से आइसिंग कर रहे हैं इस किक का जो such कि all राइसिंग है वह भी हम वह Dan करेंगे वह अगर रावंड की ऐसिंग करना है वहाला कि काफी मुश्किल है इसलिए हमने कुछ इस तरीके से साइट के ओर क्रीम लगा रहा हूं ताकि काइस आइसिंग करने में काफी आसान हो अभी काइस उपर की हो बस हमको प्लेन कर देना होगा तो आपकर पहली बार आइसिंग कर रहे हो आप तो पस अगर स्टैन नहीं है तो इस यह जो तरीका है इसको ज़रूर फोलो करें यह जो आइसिंग करने का ट्रिक है यह बहुत ज्यादा आसान है क्योंकि गईस अगर आप आइसिंग नहीं आता अगर आप आइसिंग करते हो स्टैन पर या उटाउर स्टैन तो गईस यह जो क्रीम का मतलब फिनिशिंग है वो लाना काफी मुश प्रिक्राइब करते हो तो आपके लिए बहुत आसान हो जाता है आइसिंग करना तो जैसे कि देख सकते हो मैंने प्लेन कर लिया है अभी गईस उपर की और जहांपे भी क्रीम एक्स्ट्रा हुआ है उसको हम कुछ इस तरीके से रिमूफ कर लेंगे तो चलो हम इस तरीके से एस केक को आइसिंग कर लते हैं एन गैस मैं आपको बता दो उटावट स्टेन अगर आप कोई भी केक आईसिंग करो तो गैस आप यह जरूर सुचना कि इस केक के ऊपर पूरा के पूरा डिजाइन से कवर हो क्योंकि गैस विटावट स्टेन आईसिंग जो है वह पोपर फि तरीके से उसके बाद इस तरीके से हम ट्रॉप कर देगे जैसे कि कैस आप देख सकते हो यह जो केक है इसका मैंने विटाओ ट्रेयन ऐसिंग किया है इसलिए इसके के पर जगा पे हम डिजाईन से कवर कर देंगे क्योंकि यह जो केक के यह proper finishing नहीं हुआ है जैसे कि यह stand पे होता है तो इसलिए हम इस cake के अंदर proper design से cover कर देंगे जैसे कि उपर के और मैंने कुछ इस तरीके से design किया था उसी तरीके से मैं side के और भी यह design कर लूँगा जैसे कि आप देख सकते हो साइट के और में कुछ इस तरीके से डिजाइन कर रहा हूँ तो इसी तरीके से मैं डिजाइन करके पूरे केक को गवर कर लूँगा ताकि यह समझ में ना आए इसका जो आइसिंग था वो आन फिनिशिंग रहा हो तो जैसे कि मैंने उपर की और प्रोपर डिजाइन कर लिये है अभी गाईस हमको चोको जो टरफूल है वो हमने बनाया है इसको पाइपिंग में पैक करके हम कुछ इसके उपर डिजाइन करेंगे तो जैसे के उपर की और मेना पूरा डिजाइन कॉम्प्लेट हो गया है अभी चोको ट्रफल को आम पाइपिंग में पेक कर लेते हैं यह आपको बता दो आप अगर चोको ट्रफल से यह इसी तरीके से डिजाइन कर रहे हो तो अपना जो चोकलेट है उसको तोरा टाइट होने के लिए रख देना तो अभी आप देख सकते हो इसको मैंने कटिंग कर लिया जो चोकलेट कौन बनाया था अभी साइट की और कुछ इस तरीके से हम डिजाइन कर देंगे यह जो डिजाइन है यह आप कह सकते हो जैबरा डिजाइन क्योंकि यह वाइट एंड ब्लैक चोकले अपसान तरीके से इस केक की साइट के और चोको जो ट्रफल है इससे हम कवर कर देंगे आप चाहो तो यहाँ पे कोई भी जैल भी यूज कर सकते हो अपने हिसाब से बीच पे जहाँ पे खाली स्पेज बचाता वह पे हम तोरा जैल यूज कर देंगे आप चाहो तो आपने आपने साबसे कोई भी गळाग या चुकलेट भी यूज़ कर सकते हो अपकर बैनीला केक बनाओ तो इस तरह के डिजाइन करने के बाद यहाँ पर रेड använd बिज़ा तक इपसकते हो अपने साबसे कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो तो काईस यह जो केक है यह बिल्कुल पूरी तरह किसे कॉंप्लेट हो चुका है तो काईस आज का वीडियो बस यहाथ की था सो इस वीडियो कर अच्छे लगे तो लाइक शेर सब्सक्राइब जबर करना आप अगर हमाने चैनल पर पहली बर हो तो क्योंकि गाइस ब वाचिंग वाचिंग वीडियो मिन्ते हैं किसी नेक्स्ट प्रेयो पे बहुते हैं